आज की इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे इन दोनों स्मार्टफोन के बारे में। तो ये वीडियो कॉन्सेप्ट एंड प्रिडिक्शन पर बेस्ड है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कैमरास की। तो यहाँ पर आपको बता दूं, बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है जो कि 50 मेगापिक्सल का है। तो यहाँ पर आपको तीन कैमरे मिलते हैं 50 प्लस टू प्लस टू मेगापिक्सल के। यहाँ पर आपको दोस्तों जो vivo का फोन है इसमें आपको सोनी का सेंसर देखने को मिलता है। तो फोटो और वीडियोग्राफी जो है आप अच्छे से कर पाओगे, कोई भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। थर्टी टू मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। तो इससे आप दोस्तों यहाँ पर आपको face beauty and portrait shot भी ले सकते हो और बैक कैमरे से आप फोर की रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। और यहाँ पर आपको सारे सेंसर देखने को मिलते हैं जो कि कैमरे डिपार्टमेंट में आते हैं, जो कि जो बहुत इंप्रूव करते हैं। तो आपको सारे सेंसर देखने को मिलेंगे कैमरे डिपार्टमेंट में। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के ओएस एंड परफॉर्मेंस की। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो प्लीज़ वीडियो पर एक एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से हेलियो जी नाइनटी नाइन देखने को मिलता है जो कि गेमिंग प्रोसेसर है। तो यहाँ पर आप मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं और गेमिंग जो है वो अच्छे से यहाँ पर कर पाएंगे। बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको एंड्रॉइड थर्टीन मिलता है जो कि लेटेस्ट है। और यहाँ पर आपको vivo की तरफ से फन टच ओ एस देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर vivo की तरफ से यू आई जो है वो लेटेस्ट देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर बात कर लेते हैं इस फोन के रैम वेरिएंट के बारे में। तो यहाँ पर आपको four G B RAM, six G B RAM और एट जी बी वाला वेरिएंट देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज भी देखने को मिलेगा सारे रैम वेरिएंट में। और यहाँ पर आपको बता दूं दोस्तों, इस फोन में आपको डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट मिलता है, यानी फोन में आप दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। साथ ही में आपको U F S two point two का सपोर्ट भी मिलेगा। तो यहाँ पर आप जो डाटा है वो हाई स्पीड से ट्रांसफर कर सकते हो। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले की। तो यहाँ पर आपको बता दूं सिक्स पॉइंट फाइव इंच का आपको डिस्प्ले मिलता है जो कि फुल एच डी है और साथ ही में सुपर एमोलेड मिलेगा। तो यहाँ पर आपको जो रिफ्रेश रेट है वो नाइन्टी हर्ट्ज का देखने को मिलेगा। सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और दोस्तों और चीज़ बात करें तो नीचे की तरफ आपको speaker, type C port, mic, three point five audio jack का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस्फेयर का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की बैटरी की। तो यहाँ पर आपको बता दूं फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है इस फोन में और यहाँ पर आपको थर्टी थ्री वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो इतना कुछ आपको मिलता है। और अब बात कर लेते हैं डिज़ाइन की। तो इस फोन का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया लगता है, आईफोन की कॉपी लगता है। बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, वहीं पर एलिफेस का सपोर्ट है और नीचे आपको vivo 5G का लोगो देखने को मिलता है। तो इतना कुछ आपको मिलता है। तो ये कंप्लीट पैकेज बनता है vivo की तरफ से। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेगा ऑफलाइन मार्केट में। बात करते हैं लॉन्च डेट की। तो लॉन्च।